See caller and spam ID identify business and spam numbers. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन में आपको कुछ इस तरीके का फंक्शन शो हो रहा है और आप जानना चाहते हैं कि आपको ये फंक्शन को ऑन रखना है या ऑफ, तो हम आपको बताएंगे कि आपको इसको क्या करना चाहिए, इसको ऑन रखना है या ऑफ, और ये और ये फंक्शन किस लिए यूज़ होता है, आज की इस वीडियो में हम ये भी आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपको ये फंक्शन कहाँ मिलेगा और आपको इसको ऑन क्यों रखना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको ये फंक्शन सबसे पहले यहाँ पर आपका जो गूगल डायलर, जो आपका गूगल डायलर पैड है, यानी जहाँ से आप कॉल डायल करते हैं, आपको इसको टच करके ओपन करना है। इसको टच करके ओपन करने के बाद यहाँ ऊपर साइड कोने मिलेगा थ्री डॉट्स, तो आपको इस पर टच करना है। इस पर टच करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ मिलेगा सेटिंग्स वाला ऑप्शन, तो आपको इसको टच करके ओपन कर लेना है। फिर आपके सामने दोस्तों यहाँ फर्स्ट ऑप्शन मिल जाएगा Caller Id and spam वाला, तो आपको इसको टच करके ओपन करना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे तो आपको ये फंक्शन मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप इस फंक्शन पे आ जाएंगे और यहाँ पर आपको इसको ऑन क्यों रखना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स इसको ऑन हमें इसलिए रखना चाहिए क्योंकि ये हमें बताता है कि जब भी हमारे फ़ोन में कोई भी कॉल्स आती हैं तो उस पर लिखा हुआ आ जाता है Spam Id. जो भी हमारी फ्रॉड कॉल होंगी, जो भी हमारी फेक कॉल होंगी, तो उस पर हमारा शो कर देगा Spam Id. और अगर कोई व्यक्ति बिजनेस से जुड़ा हुआ है और वो आपको कॉल कर रहा है तो उसका भी ये आइडेंटिफाई कर देगा, वहाँ पे आपके सामने शो कर देगा बिजनेस अकाउंट या बिजनेस नंबर। ठीक है फ्रेंड्स, तो वो आपको प्रोफाइल शो करेगा कि किस बिजनेस से है जो भी है। इस तरीके से आपको दोस्तों आप अलर्ट हो सकते हैं कि आपके पास स्पैम कॉल है, फेक कॉल है, क्या किस टाइप की आपके पास सामने कॉल आ रही है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए आपको इसको ऑन रखना चाहिए बिकॉज हमारे पास ये जो डायलर पैड होता है वो हमारा गूगल डायलर पैड होता है, क्योंकि गूगल से अब अपडेट होके आ रहे हैं सारे डायलर पैड। और आपको यहाँ पर पता होगा कि गूगल के पास काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन होते हैं, जिसकी वजह से हमें भी इन्फॉर्म हो जाता है कि हमारे पास जो भी कॉल्स आ रही हैं वो कैसी हैं, फेक हैं, फेक आएंगे तो स्पैम कॉल लिखा हुआ आएगा, बिजनेस से रिलेटेड होगा तो बिजनेस कॉल लिखा हुआ आएगा फ्रेंड्स। और आप यहाँ पर दोस्तों इसको ऑन ही रखेंगे बिकॉज हमारे पास जब ये फ़ोन नए आते हैं तो ये ऑलरेडी ऑन आता है, ये हमारा ऑफ नहीं होता है, बाय डिफ़ॉल्ट हमारा ऑन रहता है। ओके फ्रेंड्स, तो ये हमने जान लिया है कि क्या है और इसका यूज़ क्यों होता है। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.